हेलो फ्रेंड्स, मैं मुस्कान आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Smart Trade System. तो आज इस यूट्यूब वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप Software के माध्यम से अगर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको प्रॉफिट होने की जगह पर लॉस क्यों होता है, आप कहाँ गलती करते हैं, तो ये सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं ये अपना Software है जो आप यूज़ करते हैं। अब Software में कोई भी नया सिग्नल जनरेट होता है तो बाय या सेल का कहीं भी सिग्नल जनरेट हुआ किसी भी स्टॉक में तो ऑटोमेटिक स्कैन करके Software आपको लेफ्ट साइड के अलर्ट आउटपुट बॉक्स में अलर्ट प्रोवाइड करता है। अब जो भी अलर्ट आपके पास आएगा बस डबल क्लिक आपको करना है, चार्ट आपकी स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई बाय का कॉल आपके पास जनरेट हुआ, जैसे मैंने अभी फिलहाल में अपोलो हॉस्पिटल का चार्ट स्क्रीन पर अप्लाई किया है। अपोलो हॉस्पिटल में आपका इस कैंडल पे Software ने आपको बाय करवाया है। अब बाय करवाया है तो सबसे पहले हम चेक करेंगे कि जो बाय का सिग्नल हमें मिला है तो क्या वो ट्रेडेबल है या नहीं। तो हमारी जो कंडीशंस है वो कंडीशंस हम पहले मैच करेंगे। तो फर्स्ट कंडीशन आपकी रहेगी सर कि जिस कैंडल पे आपको बाय का सिग्नल मिला है, ये जो एरो मार्क है ये आपका मेन सिग्नल होता है। तो जिस कैंडल पे ये एरो मार्क आपको मिलता है वो कैंडल येलो कलर की लाइन के ऊपर क्लोज होना चाहिए या फिर कंप्लीट कैंडल येलो कलर की लाइन के ऊपर बनना चाहिए। सेकंड कंडीशन आपकी रहेगी, यहाँ पे पाइवोट लेवल का प्राइस आपको दिया है तो पाइवोट लेवल के प्राइस से आपका बाय का प्राइस ज़्यादा होना चाहिए। तो नीचे वाले मैसेज बॉक्स में आपको बाय का प्राइस मिल जाएगा, यहाँ से आप कंपेयर करेंगे ज़्यादा होगा। तीसरी कंडीशन, एडवांस स्मार्ट इंडिकेटर या तो सारे ग्रीन कलर के होना चाहिए, सारे नहीं भी होते हैं तो आपको इतना चेक करना है कि शुरुआत के मिनिमम तीन ग्रीन कलर के होना ही चाहिए। ये कंडीशन आपकी हुई। अब इसके बाद हम चेक करते हैं कि आपको यहाँ पे फर्स्ट टारगेट लेना है, सेकंड लेना है या थर्ड लेना है। तो ये चेक करने के लिए आपका शॉर्ट टर्म सिग्नल बॉक्स भी अगर बाय बता रहा है तो यहाँ पे आपका डेफिनेटली फर्स्ट टारगेट तो मिलेगा ही, सेकंड टारगेट भी Software आपको देखा जाएगा। लेकिन आप देख सकते हैं शॉर्ट टर्म के साथ साथ लॉन्ग टर्म भी आपका बाय बता रहा है, मतलब थर्ड टारगेट के भी कंफर्मेशन है कि थर्ड टारगेट भी आपको मिलेगा। लेकिन आप सबसे पहले फर्स्ट टारगेट बुक करें, उसके बाद ही आप सेकंड थर्ड तक जाएं, क्योंकि आपके पास जो एसएल रहेगा वो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा। तो ये सारी बात थी हमारी कंडीशंस पे। बट ट्रेडिंग करने के लिए आपको कभी भी फर्स्ट कैंडल पे ट्रेड नहीं करना है। जब आपकी पहली कैंडल जिस कैंडल पे सिग्नल बना है वो कैंडल पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी, नेक्स्ट कैंडल आपकी जब जनरेट हो जाएगी, ओपन होगी, तब आपको आपके डीमेट पे जाकर ट्रेडिंग करना है। तो जो ट्रेडिंग का प्राइस रहेगा वो आपको मैसेज बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर डबल नाइन टू आपको दिया गया था प्राइस, तो इस प्राइस पे आपको आपका लिमिट ऑर्डर लगाना है। इसीलिए हम यहाँ पे गलती करते हैं कि हम जब सिग्नल जनरेट होता है उसी कैंडल पे हम ट्रेड कर लेते हैं, और मान लीजिए टाइम होने से पहले क्लोजिंग टाइम आपको दिया जाता है। यहाँ पे Software का जो टाइम था, इस कैंडल का क्लोज होने का टाइम दो बज के पंद्रह मिनट था, तो दो बज के पंद्रह मिनट तक हमें इस कैंडल को पूरा कंप्लीट होने देना है, उसके बाद ही हमें दूसरी कैंडल की ओपनिंग पर ट्रेडिंग करनी है।
ठीक है, इसके बाद हम आते हैं स्टॉप लॉस पर। अब स्टॉप लॉस के लिए आपको यहाँ पे एक वाइट कलर की लाइन दी गई है, ये आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होता है। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको लेकर चलना है, इसका प्राइस जस्ट इसी लाइन के सामने आपको दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर नाइन सिक्स थ्री आपका करंट यहाँ पे स्टॉप लॉस बता रहा है। ये ट्रेलिंग एसएल होता है, जैसे जैसे मार्केट आपका ऊपर जाएगा ऑटोमेटिक एसएल भी आपका ट्रेल होता रहेगा, जो आपको आपके डीमेट पे जाके भी ट्रेल करना है। टारगेट आपको दिए गए हैं Software में, टारगेट फर्स्ट आपको दिया है, सेकंड और थर्ड तीनों टारगेट आपको मैसेज बॉक्स में दिए गए हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी आपकी बाय कॉल के लिए। तो जब भी आप ट्रेड करने जाएं तो सारी कंडीशन चेक करें, सारी कंडीशन मैच करने के बाद दूसरी कैंडल पर ही ट्रेड करना है, फर्स्ट कैंडल पे कभी भी ट्रेड नहीं करना है। तो आशा करती हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you so much for watching this video.